साथियों, आज मैं चर्चा करूँगा कृषि क्षेत्र में विद्युत की लाइनें काफ़ी दूर दूर तक रहती हैं, उनका मेंटेनेंस यानी अनुरक्षण जब ठीक प्रकार से नहीं होता तो ऐसे क्षेत्रों में दुर्घटनाएँ होती रहती हैं। और जब कहीं दुर्घटनाएँ होती हैं तो जो व्यक्ति दुर्घटनाग्रस्त होता है या जिसके पशु मवेशी इसका शिकार होते हैं, उनको ये जानकारी नहीं होती कि ऐसी दशा में वो क्या करें। तो एक समस्या के बाद उनके साथ दूसरी समस्या आ जाती, इसी पर आज हम चर्चा करेंगे। साथियों, उत्तर प्रदेश पावर कारपोरेशन यानी उत्तर प्रदेश का जो बिजली विभाग है, उसके जो बिजली के जो अधिष्ठान बने हुए हैं, इनके संपर्क में आकर किसी की मृत्यु हो गई हो, किसी जानवर की मृत्यु हो गई हो, किसी की अपंगता हो गई हो, किसी भी प्रकार से, या अग्निकांड में फसलें बर्बाद हो गई हों, तो इसके लिए सरकार ने, बिजली विभाग ने क्षतिपूर्ति के प्राविधान किए हैं। इन्हीं प्राविधानों पर आज चर्चा होगी। क्षतिपूर्ति की धनराशि मनुष्य हो यानी मानव हो, पशु हो या फसल हो, उनकी हम बारी बारी से चर्चा करेंगे। पहला है मानवीय दुर्घटना। किसी भी इंसान का, किसी भी मनुष्य का दुर्घटनाग्रस्त हो जाना बिजली के संपर्क में आकर। तो साथियों, ऐसी अगर कोई मानवीय दुर्घटना हुई है, किसी व्यक्ति की मृत्यु हो गई है, तो उसको विभाग की तरफ से, सरकार की तरफ से पांच लाख रुपया क्षतिपूर्ति प्रदान की जाती है। यानी एक व्यक्ति की मृत्यु पर पांच लाख रुपया की क्षतिपूर्ति प्रदान की जाती है। अगर मृत्यु नहीं हुई है और वो व्यक्ति, उसकी कार्यक्षमता जो है वो 60% से ज़्यादा कम हो गई है, यानी डिसेबिलिटी उसकी जो है 60% से ज़्यादा है, तो ऐसी दशा में प्रति व्यक्ति दो लाख रुपया क्षतिपूर्ति की व्यवस्था की गई है। अगर अघातक है यानी डिसेबिलिटी कार्यक्षमता 40% से लेकर 60% तक यदि वो प्रभावित हुआ है, तो ऐसी दशा में उनसठ हजार एक सौ रुपया, fifty nine thousand one hundred इतना रुपया क्षतिपूर्ति पे दिया जाएगा। साथियों, अगर 40% से कम डिसेबिलिटी हुई है और हॉस्पिटल में भर्ती रहा है और एक सप्ताह या एक सप्ताह से अधिक अगर अस्पताल में भर्ती रहा है, तो उसके जो अस्पताल पे जो भी खर्च हुआ है उसकी भरपाई के लिए बारह हजार सात सौ रुपये की व्यवस्था सरकार और विभाग द्वारा की गई है।
लेकिन अगर कोई व्यक्ति एक सप्ताह से कम अस्पताल में भर्ती रहा है तो उसके लिए सरकार ने, विभाग ने 4300 रुपया क्षतिपूर्ति की व्यवस्था की है। साथियों, अब बात आती है कि ऐसी दुर्घटना अगर हुई है मानव की और वो दुर्घटना अघातक है, यानी उसकी मृत्यु नहीं हुई है और दुर्घटनाग्रस्त हुआ है, तो उसमें कौन-कौन से प्रपत्र देने पड़ेंगे। साथियों, आपको एक आवेदन करना पड़ेगा। तो सबसे पहला जो आवेदक है उसका एक प्रार्थना पत्र होगा जिसमें वो क्षतिपूर्ति की मांग करेगा। दूसरा, आवेदक की आईडी प्रूफ होगी, यानी उसका पहचान पत्र होगा। तीसरा, दुर्घटना व्यक्ति जो है, जो ग्रस्त हुआ है उस व्यक्ति की फोटो होगी। चौथा, प्रधान जो उस गांव का प्रधान है अथवा कोई गवाह है उसके बयानों की प्रति होगी। पांचवा, मुख्य चिकित्सा अधिकारी द्वारा प्रेषित जो है वो एक मेडिकल रिपोर्ट होगी, वो भी साथ में लगेगी। छठा, जो बिजली विभाग का जो अवर अभियंता है उसके रिपोर्ट जो होगी, उसकी जो आख्या होगी, उसकी एक प्रति लगेगी। सातवां, जो बिजली विभाग का जो उपखंड अधिकारी है उसके द्वारा इलेक्ट्रिकल इंस्पेक्टर को एक रिपोर्ट भेजी जाती है, एक प्रोफार्मा भेजा जाता है उस विभाग को, उसको फॉर्म 44 का कहते हैं। ये विद्युत सुरक्षा निदेशालय को भेजा जाता है और इसी 44 का पर विद्युत सुरक्षा निदेशालय की एक जांच रिपोर्ट होती है, उसकी प्रति प्राप्त कर आपको साथ में वो भी लगाना पड़ेगा। आठवां, जिलाधिकारी द्वारा प्रेषित संस्तुति यानी रिकमेंड करते हैं रिपोर्ट, वो आपको प्राप्त करनी होगी। ये उत्तर प्रदेश पावर कारपोरेशन का जो पत्रांक है उसमें स्पष्ट रूप से इसका वर्णन किया गया है। इसका नंबर है तीन हजार दो सौ छियासी और ये उन्नीस दस दो हजार ग्यारह को जारी किया गया था। साथियों, अगर मानव की घातक दुर्घटना होती है अर्थात उसकी मृत्यु हो जाती है तो उसमें प्रपत्रों में पहला प्रपत्र जो है वो आवेदक का प्रार्थना पत्र होगा। दूसरा, मृतक की आईडी प्रूफ होगी, पहचान पत्र होगा। तीसरा, उसका मृत्यु का प्रमाण पत्र होगा। चौथा, प्रधान अथवा गवाह के बयान की एक प्रति लगानी पड़ेगी। पांचवा जो है वो पोस्टमार्टम की रिपोर्ट की प्रति होगी। छठा जो है, जो जिलाधिकारी द्वारा जो पारिवारिक सदस्यता प्रमाण पत्र जो है उसकी एक प्रति लगानी पड़ेगी, जिससे पता लग जाए कि किस परिवार का सदस्य था।
सातवां, उपखंड अधिकारी द्वारा भेजे गए फॉर्म चवालीस का जो विद्युत सुरक्षा निदेशालय की जांच रिपोर्ट है उसकी प्रति लगानी पड़ेगी। और आठवां, जिलाधिकारी द्वारा प्रेषित संस्तुति रिपोर्ट, जैसा कि पहले भी बतलाया कि ये जो पत्रांक यूपीपीसीएल का पत्रांक है बत्तीस सौ छियासी दिनांक उन्नीस ग्यारह दो हजार ग्यारह में जिसका संदर्भ दिया गया है वो। साथियों, दूसरी समस्या आती है जब किसी भी व्यक्ति का बिजली के संपर्क में आने से उसका कोई दुधारू पशु हो, उसका नुकसान हुआ हो, उसकी मृत्यु हो गई हो। तो साथियों, इसमें जो बड़े दुधारू पशु हैं जिनमें भैंस, गाय, ऊंट, याक आदि जो दूध देते हैं, इनकी अगर मृत्यु हो गई है तो इसमें एक पशु पर तीस हजार रुपया। अगर छोटे दुधारू पशु हैं जिनमें है भेड़, बकरी, सुअर आदि, इसमें तीन हजार रुपया। दुधारू पशु के अतिरिक्त ऐसे पशु जो दूध नहीं देते हैं लेकिन उसी तरह के नर पशु हैं, उनके जो बड़े दुधारू पशु जो हैं उनके अतिरिक्त जो भी हैं जैसे ऊंट, घोड़ा, बैल आदि, इन पर पच्चीस हजार रुपया। जो छोटे दुधारू पशु हैं जिनमें बछड़ा, गधा, खच्चर आदि, इन पर सोलह हजार रुपया। इनके जो प्रपत्र हैं, पहला है आवेदक का प्रार्थना पत्र, आवेदक की आईडी प्रूफ, ग्राम प्रधान एवं दो ग्रामवासियों के लिखित बयान, मृतक पशु की फोटो, मृतक पशु की पोस्टमार्टम रिपोर्ट यानी शव परीक्षण, बिजली विभाग के अवर अभियंता की रिपोर्ट और उपखंड अधिकारी द्वारा जो फॉर्म चवालीस भेजा गया है उसमें विद्युत सुरक्षा निदेशालय की जांच रिपोर्ट की प्रतिलिपि और सातवां जिलाधिकारी द्वारा प्रेषित रिकमेंडेशन यानी संस्तुति रिपोर्ट। साथियों, इसके अलावा कभी-कभी लाइन के तारों से आग निकलती है और फसलें खराब हो जाती हैं, नष्ट हो जाती हैं, जल जाती हैं। तो फसल के क्षतिग्रस्तता हेतु तहसीलदार, उप जिलाधिकारी, इनके द्वारा जो भी आकलन किया गया हो उसके हिसाब से ये धनराशि, अनुग्रह धनराशि जो है वो, वो प्रदान की जाती है। अग्निकांड हेतु आप जो प्रपत्र लगाएंगे उसमें खसरा खतौनी की प्रति होगी आपकी, दूसरा, जले फसल की फोटो होगी। तीसरा, आवेदक का प्रार्थना पत्र होगा। चौथा, आवेदक की आईडी प्रूफ होगी। ग्राम प्रधान एवं दो ग्रामवासियों के लिखित बयान होंगे, उसकी कॉपी होगी। अवर अभियंता की रिपोर्ट होगी। उपखंड अधिकारी द्वारा भेजे गए फॉर्म चवालीस का उस पर विद्युत सुरक्षा निदेशालय की जांच रिपोर्ट होगी। इसके साथ साथ तहसीलदार उप जिलाधिकारी की जांच रिपोर्ट जिसमें क्षति की आकलित धनराशि होगी। तो इस प्रकार से यदि दुर्घटना हो जाए, किसी मनुष्य की मृत्यु हो जाए या वो चुटहिल हो जाए, अस्पताल में भर्ती हो, वहां उसने इलाज कराया हो, पशु की मृत्यु हो जाए या खेत की फसल जल जाए, नष्ट हो जाए, ऐसी दशा में आप इन प्रपत्रों को अच्छी तरह से भरें, इन्हें प्राप्त करें, इन्हें बनाएं और बनाने के बाद जो संबंधित बिजली कार्यालय है वहां पर जाकर इसको प्राप्त कराएं। एक प्रति अपने पास रखें और तहसील जाकर प्रपत्रों को अग्रसारित कराने पर प्रयास करें और इस प्रकार आपका शीघ्र से शीघ्र आपकी क्षति तो दूर नहीं की जा सकती, लेकिन क्षति के क्षतिपूर्ति के संबंध में आपको कुछ धनराशि विभाग से प्राप्त हो सकती है। तो साथियों, इस प्रकार आप ध्यान दें और अपनी कार्रवाई को पूर्ण करें। जानकारी होने पर आपको कार्रवाई पूर्ण कर किया जाना आपका सुलभ हो सकेगा। अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।